बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप लोग? आज हम बनाएंगे masoordal Anda chawal क्विक, इजी और सिंपल तरीके से। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम बॉयल राइस बना के तैयार करेंगे। सादे चावल उबाल लेंगे। यहाँ पर मैंने एक कप चावल ले लिए हैं, जिसे हम दो से तीन बार अच्छे से धो लेंगे, वॉश कर लेंगे। चावल को मैंने अच्छे से दो से तीन पानी से धो लिया है। इसे करते हैं साइड। दो कप पानी उबाल लेंगे। एक कप चावल है, दो कप पानी उबालेंगे। इसमें एक बॉयल आने देंगे। पानी में एक बॉयल आ गया है, चावल डाल देंगे और मीडियम फ्लेम पर हम इसे कुक करेंगे। मैं इसे सिर्फ पानी के साथ उबाल रही हूँ, आप चाहे तो ऑयल और नमक इसमें ऐड कर सकते हैं। कवर करके चावलों को हम पूरी तरीके से पकने देंगे। चावल हमारे पककर तैयार है। गैस का फ्लेम कर देंगे बंद और ढककर इसे रख देंगे और इसे कर देंगे साइड। दाल बनाकर तैयार करेंगे। आधा कप मसूर की दाल, इसे हम दो तीन बार अच्छे से धो लेंगे। दाल को मैंने तीन बार अच्छे से धो लिया है। अब दाल को हम कुकर में डाल के गला लेंगे। यहाँ पर मैंने कुकर ले लिया है। कुकर में दाल को डाल देंगे। एक कप पानी डाल देंगे। हाफ टी स्पून नमक, हाफ टी स्पून हल्दी डाल देंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। कुकर का ढक्कन लगा देंगे और दाल गला लेंगे। दाल को गलाने के लिए दो सीटी लगा लेंगे। दो सीटी हो गई है। कुकर का ढक्कन खोल लेंगे। दाल अच्छे से गल गई है। अब दाल को हम साइड कर देंगे। दाल में डालने के लिए अंडा बना के तैयार करेंगे। यहाँ पर मैंने तीन अंडे ले लिए हैं, जिसे हम इसमें तोड़ लेंगे। इसमें हम डाल देंगे एक टेबलस्पून बारीक कटी प्याज, एक बारीक कटी मिर्च, थोड़ा सा हरा धनिया, नमक टेस्ट के हिसाब से अच्छे से मिक्स कर लेंगे और अंडे को अच्छे से फेंट लेंगे। अंडे को हमने अच्छे से फेंट लिया है। चूल्हे पर मैंने तवा चढ़ा दिया है। तवा हमारा हो रहा है गरम। इसके ऊपर हम डाल देंगे एक टीस्पून ऑयल। फेंटे हुए अंडे को डाल के ऑमलेट बना के तैयार करेंगे। मीडियम फ्लेम पर हम इसे अच्छे से पकने देंगे। इस तरीके से फैला ले और अंडे को अच्छे से पकने दें। मीडियम फ्लेम पर हम अंडे को अच्छे से कुक कर लेंगे। अंडे को हमने अच्छे से कुक कर लिया है और अब अंडे को इस तरीके से हम फोल्ड कर देंगे।
दोस्तों, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले, साथ में बेल के बटन को दबाना ना भूलें, जिससे मेरे आने वाली नई नई रेसिपी की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहेगी। अंडे को हमने अच्छे से फोल्ड कर लिया है और नीचे ऊपर से पलटा कर हम इसे थोड़ा सा सेक लेंगे और अब हम इसे टुकड़ों में कट कर लेंगे। आपको जितने भी बड़े पीस चाहिए आप उस हिसाब से इसे कट करें। यहाँ पर हमने इसे अच्छे से कट कर लिया है और अब हम इसे एक प्लेट में निकाल लेंगे। आप अगर ज़्यादा क्वांटिटी में बनाना चाहते हैं तो आप इसमें अंडे बढ़ा सकते हैं। यहाँ पर मैंने इसे एक प्लेट में निकाल लिया है। अब हम इसे साइड कर देंगे। गैस पर हमने पैन चढ़ा दिया है। पैन गर्म हो गया है। इसमें हम डाल देंगे दो से तीन टेबलस्पून ऑयल। एक स्मॉल साइज़ की बारीक कटी प्याज डाल के हम इसे अच्छे से फ्राई कर लेंगे और साथ में हम इसमें डाल देंगे दो हरी मिर्च जिसे मैंने टुकड़ों में कट कर लिया है। इसे भी अच्छे से फ्राई कर लेंगे और इसमें हम डाल देंगे एक टीस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट। इसे भी हम अच्छे से भून लेंगे, फ्राई कर लेंगे। प्याज और लहसुन को पेस्ट को हमने अच्छे से भून लिया है, फ्राई कर लिया है। इसमें हम डाल देंगे एक स्मॉल साइज़ का बारीक कटा टमाटर, हाफ टी स्पून हल्दी, एक टीस्पून लाल मिर्च का पाउडर, एक टीस्पून धनिया पाउडर, हाफ टी स्पून गरम मसाला। अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आप चाहे तो यहाँ पर नमक डाल सकते हैं। मैंने नमक दाल में अच्छे से डाल दिया था, इसलिए मैंने यहाँ पर नमक नहीं डाला है। थोड़ा सा पानी डाल देंगे जिससे हमारे मसाले नहीं जलेंगे। मीडियम फ्लेम पर कवर करके हम इसे दो से तीन मिनट कुक होने देंगे। इसे कुक होते तीन मिनट हो गए हैं। आइए चेक कर लेते हैं। टमाटर को हम पूरी तरीके से इसमें गला लेंगे। टमाटर हमारे इसमें अच्छे से गल गए हैं। उबली हुई दाल डाल देंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और आप इसे जितना गाढ़ा या पतला रखना चाहते हैं उस हिसाब से इसमें आप पानी ऐड कर दें। यहाँ पर मैं इसमें थोड़ा सा पानी डाल दूँगी। अच्छे से मिक्स करेंगे और इसमें एक उबाल आने देंगे। दाल में एक उबाल आ गया है। इसके अंदर हम फ्राई किए हुए ऑमलेट डाल देंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मीडियम फ्लेम पर हम इसे दो मिनट और कुक करेंगे। दो मिनट हो गए हैं, दाल हमारी पककर तैयार है। इसके ऊपर से हम बारीक कटा हरा धनिया डालकर मिक्स कर देंगे। गैस का फ्लेम कर देंगे बंद और हम इसे कर लेंगे डिश आउट। यहाँ पर मैंने सर्विंग प्लेट में चावल निकाल लिए हैं, साथ में इसमें दाल अंडा डाल लेंगे। अगर आपने कभी इस तरीके से दाल अंडा और चावल नहीं बनाए हैं तो एक बार बनाकर ज़रूर ट्राई करें। Masoordal Anda chawal हमारा सर्व करने के लिए तैयार है। आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। तो चलिए मिलते हैं अगली रेसिपी के साथ। अल्लाह हाफिज़।